एक बार दो दोस्त रेगिस्तान से गुजर रहे थे। यात्रा के दौरान दोनों के बीच किसी बात को लेकर बहस होती है। बहस लड़ाई में बदल जाती है और एक दोस्त दूसरे दोस्त को एक थप्पड़ मार देता है। थप्पड़ कस के लगा, लेकिन उस दोस्त ने कुछ नहीं कहा और रेत पर लिख दिया कि आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मुझे थप्पड़ मारा। दोनों दोस्त फिर आगे चल पड़े और बहुत चलने के बाद एक तालाब मिला। दोनों उस तालाब में नहाने लगे। जिसको थोड़ी देर पहले थप्पड़ मारा गया था, वो नहाते नहाते गहराई में चला गया और डूबने लगा, लेकिन दूसरे दोस्त ने बचा लिया। पानी में से निकलकर उसने एक पत्थर पर लिखा कि आज मेरे सबसे अच्छे दोस्त ने मेरी जान बचाई। अब जिसने थप्पड़ मारा था उसने पूछा कि जब मैंने तुम्हें थप्पड़ मारा था तो तुमने रेत पे लिखा था, और जब मैंने तुम्हारी जान बचाई तो ये बात तुमने पत्थर पर लिखी, ऐसा क्यों? तो उसने जवाब दिया कि जब कोई हमें ठेस पहुंचाता है तो उसे रेत पर लिखना चाहिए, जहां क्षमा की हवाएं उसे मिटा सकें, और जब कोई हमारे लिए कुछ अच्छा करता है तो हमें उसे पत्थर पर लिखना चाहिए, जहां कोई हवा उसे मिटा ना सके, वो अमिट हो। दोस्तों, अपने जीवन में हमें छोटी-मोटी चीज़ों के पीछे अपने रिश्तों को ख़राब नहीं करना चाहिए। अपनों की ख़राब बातों को इग्नोर करना चाहिए। हमेशा अच्छी यादों को संजोना चाहिए। धन्यवाद। इंतज़ार रहेगा आपके कमेंट्स का।